Hi friends, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी story I want to sleep with you का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी स्टोरी पसंद आ रही है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए, लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जान और ईबो दोनों एक दूसरे के साथ एक हॉट नाइट स्पेंड करते हैं। सुबह जब जान की आईज ओपन होती हैं तो वो ईबो को देखता है। जैसे ही वो ईबो को अपने ऊपर देखता है वो एकदम शॉक हो जाता है और उसे नाइट की सारी बातें याद आने लगती हैं कि उन दोनों ने कैसे एक दूसरे के साथ वो सब कुछ किया। जान अपने मन में सोचता है, क्या मैं, मैंने ये सब, पर क्यों? मैं, मैं, मैं तो उनसे गुस्सा था, पर मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? जान ऐसा सोच सोच कर ही परेशान हो रहा था। तभी ईबो की आंखें खुलती हैं। जान ईबो की तरफ देखता है, ईबो जान की तरफ देखता है तो ईबो जान से पूछता है, ईबो क्या हुआ? तभी ईबो जान को खुद से, जान ईबो को खुद से दूर करने की कोशिश करता है, लेकिन ईबो, ईबो तो जान के ऊपर आ जाता है और जान की गुस्से वाली शक्ल देखकर पूछने लगता है, क्या हुआ है ईबो? जान तुम, तुम इतना गुस्सा क्यों? तो जान कहता है, दूर उठिए मुझसे, और आपको क्या लगता है मैंने आपको माफ कर दिया है? बिल्कुल नहीं, मैं आपको माफ नहीं किया है। तो ईबो कहता है, क्या? और जो हम दोनों के बीच नाइट में हुआ वो? तभी जान एक पल के लिए तो चुप हो जाता है, लेकिन तभी वो कहता है, हम दोनों के बीच जो कुछ हुआ वो हमारी बॉडी नीड्स थी, हमारी बॉडी नीड्स की वजह से हम दोनों के बीच वो सब कुछ हुआ। ईबो तो बड़ी बड़ी आंखें करके बस जान की तरफ देखे जा रहा था। वो जान की बातें सुन के बहुत हर्ट होता है। वो अपने मन में कहता है, क्या जान ने ये सब कुछ मुझसे अपनी बॉडी नीड की वजह से किया? नहीं जान, ऐसा नहीं है। वो जान की तरफ बस देखे जा रहा था। तभी जान अब कहता है, दूर उठिए मुझसे। वो ईबो को खुद से पुश करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ईबो, ईबो तो जान से दूर ही नहीं हो रहा था। तभी जान गुस्से में आ जाता है और वो ईबो से पूछता है, वैसे आप मुझे एक बात बताइए, आप अपनी गर्लफ्रेंड या कहूँ अब तो बहुत टाइम हो गया, वाइफ भी बन गई होगी, वाइफ को छोड़ के यहाँ मेरे पास क्या कर रहे हैं? ईबो तो अब पूरी तरह शॉक हो चुका था। उसे तो जान की कोई भी बात समझ नहीं आ रही थी कि आखिर जान ऐसी बातें कर क्यों रहा है। वो जान की तरफ देख रहा था। वो जान से कहता है, जान क्या बात कर रहे हो तुम? तभी ईबो जान कहता है, मैंने कहा ना मुझे छोड़िए और आप, आप जाइए यहाँ से, ऐसा कहता है। वो जान बहुत ज्यादा गुस्से में था। ईबो उसको बस देखे जा रहा था। वो जान के ऊपर से उठता है और साइड में बैठ जाता है। वो जान से कहता है, क्या कहा तुमने, गर्लफ्रेंड और वाइफ?
कौन है मेरी गर्लफ्रेंड और मेरी वाइफ? मुझे तो पता नहीं है। ईबो गुस्सा, अब ईबो को भी गुस्सा आने लगा था। वो जान की ऐसी बातें सुन के बहुत इरिटेट हो रहा था और जान की बातों से बहुत हर्ट भी हो गया था। वह जान को गुस्से में कहता है, क्यों, कौन है, मुझे बताओ, मुझे तो नहीं पता है। तभी जान कहता है, क्यों, आप अपनी गर्लफ्रेंड मिस लिली को भूल गए हैं, जिसे आप अपनी बाहों में इतने प्यार से कडल करके सो रहे थे? ईबो को जान पर अब बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था। ईबो जान के हाथ को पकड़ता है और उसे खींचकर अपनी लैब में बिठा लेता है और जान से कहता है, जान तुम तुम ऐसी बातें कर भी कैसे सकते हो? उसे जान पर बहुत गुस्सा गुस्सा आ रहा था। वो कह, वो कहता है, ये कुछ भी बिना सोचे समझे बोले जा रहा है। ईबो जान से कहता है, जान क्या तुमने लिली को मेरे साथ सोते देखा था? जान ईबो की तरफ देख रहा था। उसने ईबो के चेहरे पर गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था। एक पल के लिए तो जान को भी डर लगता है। वो अपनी आंखों को झुका लेता है। तभी ईबो फिर से उसका चिन्ह पकड़ के उसके चेहरे को ऊपर करता है और कहता है, जान मैंने पूछा क्या तुमने मुझे लिली को साथ देखा था सोते हुए? जान तो कुछ भी नहीं कह पाता। वो कहता है, जान क्या तुम्हें मुझ पर सच में बिल्कुल ट्रस्ट नहीं था? बिल्कुल भी नहीं। तुम्हें क्या लगता है कि मैं ऐसा पर्सन हूँ जो किसी के भी साथ फिजिकल हो जाऊं? जान तो बस ईबो की तरफ देखे जा रहा था। उसकी धड़कनें ईबो की बातें सुन के बहुत तेज हो चुकी थी। ईबो की आंखें अब धीरे धीरे नम हो रही थी, क्योंकि वह जान की इस तरह की बातों से बहुत हर्ट हो चुका था। उसे ऐसा लग रहा था कि जान उस पर बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं करता। जान बस ईबो को देखे जा रहा था। जान ईबो जान से पूछता है, क्या तुम उस पर्सन का फेस देखा था जो लिली के साथ बेड पर था? जान तो बिल्कुल साइलेंट हो जाता है। ये तो सच था, जान ने उस पर्सन का फेस नहीं देखा था क्योंकि उसका बैक था जो जान ने देखा था, जो देखने में बिल्कुल ईबो जैसा था। इसलिए जान को बस यही लगा था कि लिली के साथ जो सो रहा है वो जान ही है, वो ईबो ही है। जान चुप हो चुप हो जाता है। वो बस ईबो को देखे जा रहा था क्योंकि उसके पास कहने के लिए कुछ था ही नहीं जो ईबो से कहे, और ईबो से कुछ भी नहीं। और ईबो ईबो बस जान की तरफ देख रहा था और फिर और फिर से जान से पूछता है, मैंने तुमसे कुछ पूछा है, क्या तुमने मुझे देखा था? जान अब डर जाता है ईबो से। वो अपना सिर ना में हिला देता है, नहीं। तो ईबो प्यार से उसके चेहरे को पकड़ता है और थोड़ा रिलैक्स होता है क्योंकि उसको जान पर गुस्सा आ रहा था और वो जान पर बिल्कुल गुस्सा करना नहीं चाहता था। वो जान की आंखों में देखते हुए कहता है, फिर तुम क्यों लगा कि वो मैं हूँ?
जान कहता है, क्योंकि आप ही थे, आप ही थे और वो पर्सन आप ही के कपड़े पहने हुए था। ईबू ने कहा, लेकिन वो मैं नहीं था जान। जान का दिल कह रहा था कि ईबू सच कह रहा है, लेकिन उसका ब्रेन मानने को उसका दिमाग ऐसा नहीं चाह रहा था। जान को तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, वो बस ईबू की तरफ देखे जा रहा था। तो उससे पूछता है, तभी जान ईबू से पूछता है, तो कौन था, आप मुझे बताइए। ईबो ईबो एक स्माइल करता है और जान के फोरहेड पे किस करता है। वो कहता है, लिली, ये सब लिली का प्लान था जो मुझे तुमसे दूर करना चाहती थी। वो चाहती थी कि कैसे भी तुम मुझसे दूर हो जाओ। जान कहता है, पर क्यों? तभी ईबो गहरी सांस लेता है और जान की तरफ देखता है और कहता है, क्योंकि वो मुझे लाइक करती थी। ये सुन के जान का तो पूरा फेस चेंज हो जाता है, उसकी आंखों में गुस्सा दिखने लगता है। ईबो जान को ऐसे देखता है तो एक स्माइल करता है और कहता है, लिली, लिली ने वो सब इसीलिए किया ताकि तुम मुझसे दूर हो जाओ। जान ने कहा, क्या? तो ईबो ने कहा, हाँ, क्योंकि उसे पता चल गया था। तो जान कहता है, क्या पता चल गया था उसे? ईबो फिर से एक गहरी सांस भरता है और जान की तरफ देखने लगता और कहता है कि उसे पता चल गया था कि मैं तुम्हारे बर्थडे वाले दिन तुम्हें प्रपोज करने वाला हूँ। ये सुन के तो जान बड़ी बड़ी आंखों से सिर्फ ईबो को फेस को देख ही जा रहा था। उसका पूरा फेस रेड हो गया था। वो जान की तरफ देखता है और पूछता है, क्या, क्या कहा आपने? तो ईबो कहता है, हाँ जान, मैं तुम्हारे बर्थडे वाले दिन तुम्हें सरप्राइज देना चाहता था, मैं तुम्हें मैं तुम्हें प्रपोज करना चाहता था, पता है तुम्हें? ईबो ने जान की तरफ देखा और जान ईबो की दोनों एक दूसरे की तरफ देखे जा रहे थे। जान की तो आंखें बड़ी बड़ी हो गई थी, वो क्या कहे, उसका चेहरा ब्लश कर रहा था। जान ये देख लेता है, सॉरी ईबो ये देख लेता है और एक स्माइल करता है। तभी ईबो कहता है, ये बात लिली को पता चल गई थी कि मैं तुम्हें तुम्हारे बर्थडे वाले पर प्रपोज करने वाला हूँ, इसलिए उसने प्लानिंग किया ताकि तुम मुझसे दूर हो जाओ। जब उसे ये सब कुछ पता चला तो उसने ऐसा किया कि तुम कैसे भी मुझसे दूर हो जाओ, और ऐसा हुआ भी। उस रात वो उसे पता था कि मैं घर लेट आने वाला हूँ। उसने मेरे और मेरे ब्रदर की सारी बातें सुन ली थी। उसने मेंशन में आकर किसी लड़की को बुलाया जो दिखने में बिल्कुल मेरे जैसा था। उसने मेरे कपड़े पहनाए और हमारे रूम पर बेड पर ले जाके उसके साथ कलर करके कडल करके सोने का ड्रामा किया।
उसने जैसा प्लान किया था वो सक्सेस हो गया, क्योंकि तुम तुम इतने बड़े इडियट हो। तुमने लिली को उस लड़के के साथ जैसे देखा, तुम्हें लगा कि वो मैं हूँ और तुम मेंशन छोड़कर ही चले गए। क्या क्या जान, तुम्हें ऐसा करना चाहिए था? तुमने ऐसा क्यों किया? तुमने एक बार भी मेरे बारे में नहीं सोचा ना जान। क्या तुम मुझ पर बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते? बस बस तुम मुझ पर, मैं अब तुमसे क्या कहूँ? जान बस ईबो की बातों को सुन रहा था। उसे बहुत ज्यादा खुद पर लेस फील हो रहा था। वो बहुत हर्ट हो गया था। उसे ऐसा लग रहा था कि उसने ईबो के साथ ये क्या कर दिया। ईबो, ईबो से, उसने ईबो से एक बार भी बात नहीं की। अगर उसने उस दिन उस लड़के का फेस देख लिया होता तो शायद इतना कुछ नहीं होता। वो इतने दिन तक ईबो से दूर नहीं होता। उसकी आंखें नम हो गईं। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। ईबो उसके फेस को पकड़ता है और उसके आंसुओं को पोंछता है और उससे पूरे चेहरे पर किस करने लगता है और कहता है, जान मैं तुमसे कुछ पूछूं? तो जान हम्म कह देता है। तभी ईबो एक गहरी सी सांस लेता है और जान से कहता है, जान सच बताना। तो जान ईबो की तरफ देखने लगता है। तो जान कह, ईबो कहता है, सच बताओ, कल हम रात दोनों के बीच जो कुछ हुआ क्या वो सिर्फ हमारी नीड की वजह से था? जान ईबो को बस देखे जा रहा था। वो कहता है, मैंने क्या कह दिया? तभी बेचारा अपना सिर ना में हिला देता है। ईबो एक स्माइल करता है और फिर से जान के लिप्स को कैप्चर कर लेता है। वो जान को बहुत ही ब्रूटली तरीके से किस करने लगता है और धीरे धीरे जान भी उस किस का रिस्पॉन्स करने लगता है। दोनों का किस बहुत ही लॉन्ग और हॉट होता है। दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और फिर थोड़ी देर बाद एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। जान का तो पूरा फेस ही रेड हो चुका था। ईबो एक स्माइल करता है और जान को बेड पर पुश कर देता है। जान ईबो की तरफ बड़ी बड़ी आंखें करके देखते हुए कहता है, क, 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 क्या कर रहे हैं आप? ईबो जान से कहता है, वही जो हमने नाइट में किया था। जान कहता है, क्या? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, आप ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। देखो देखो आपने मेरी कैसी हालत कर दी है, मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। आप तो सच में बहुत बड़े बीस्ट हो। तभी ईबो जान की तरफ देखता है और एक स्माइल करता है और कहता है, क्या क्या कहा तुमने, मैं बीस्ट हूँ। वो जान के ऊपर आ जाता है और उसे फिर से बहुत ब्रूटली तरीके से किस करने लगता है। जब वो थोड़ा सेटिस्फाई होता है तो जान को छोड़ देता है। वह जान की बॉडी को देखे जा रहा था जो पूरी नेकेड थी। जान कहता है, सिमलेस, आप क्या कर रहे हैं, उठिए मेरे ऊपर से। तो ईबू कहता है, बिल्कुल नहीं, तुमने मुझे बीस्ट कहा, हाँ मैं बीस्ट हूँ, एंजॉय तुमने कहा किया, मौन तुम कर रहे थे मेरा नाम लेकर और बीस्ट मैं हो गया, तो मैं बीस्ट कैसे हुआ और बीस्ट कैसे कह, किसे कहते हैं, तुमने अभी तक देखा कहाँ है। बेचारा जान, वो तो इतना साई फील कर रहा था, वो तो ईबो की तरफ देख भी नहीं रहा था। तभी वो ईबो से कहता है, सिमलेस। ईबो और ईबो को अपने ऊपर से पुश करता है। वो कहता है, दूर रहो मुझसे, हम्म, आपको पता है मुझे अपनी लोअर बॉडी अभी तक फील नहीं हो रही है, मुझे बैक में भी बहुत पेन है और मुझे वॉशरूम भी जाना है। तभी वो बेड से उठता है और अपना ट्राउजर पहनता है। वह जान को अपनी बाहों में भरता है और उसे उठाता है। जान जोर से चिल्लाता है, क्या कर रहे हो? तभी ईबू कहता है, चुप बिल्कुल, मैं तुम्हें वॉशरूम में ले जा रहा हूँ, मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ। ईबू जान को देखता है और स्माइल करके उसे वॉशरूम में ले जाता है। वो उसे बाथटब में बिठा देता है और जान को धीरे धीरे उसकी बॉडी को क्लीन करने लगता है। धीरे धीरे वो जान को अच्छे से क्लीन करता है और वापस रूम में ले आता है। वह जान की बॉडी को अच्छे से एक टॉवल से पोंछता है, उसे कपड़े पहनाता है, उसके बालों को हेयर ड्रायर से अच्छे से सुखाता है और उसे बेड पर लिटा देता है। ईबू जान से कहता है, मैं अभी शाल लेके आता हूँ, तुम आराम करो। और उसकी लिप्स पे एक छोटा सा किस करता है। जान का चेहरा तो पूरा रेड हो गया था। ईबो जान को ऐसे देखता है और एक स्माइल करता है और वॉशरूम में चला जाता है। जान ईबो के वहां जाने के बाद जान के फेस पर एक सैडनेस आ जाती है। वो अपने मन में सोचने लगता है, उसने क्या कर दिया, वो सच में बहुत बड़ा स्टूपिड है। ईबो तो उसे प्रपोज करने वाला था। जैसे ही उसको ये बात याद आती है, उसका पूरा चेहरा फिर से रेड हो जाता है। वो अपने आप में कह रहा था, मैं से इतनी बड़ी गलती कैसे हो सकती है, मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ, मैंने सच में उन्हें बहुत हर्ट कर दिया। तभी थोड़ी देर में ही ईबो भी शावर लेके बाहर आता है। उसने अपने वेस्ट के राउंड टॉवल लपेट रखी थी, क्योंकि नाइट में भी ईबो के भी सारे कपड़े भीग गए थे। जान ईबो को ऐसे देखता है तो उसके दिल की धड़कनें तो बढ़ जाती हैं। वो अपने मन में सोचता है कि कितना हॉट है। तभी ईबो जान की तरफ देखता है और एक स्माइल करके जान से कहता है, जान क्या देख रहे हो? तो जान कहता है, कु, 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 कुछ नहीं, मैं क्या देखूंगा, मैं कु, कु, कुछ भी नहीं देख रहा, ऐसा कहता है और अपने ऊपर ब्लैंकेट ले लेता है।
तभी ईबो जान के पास आता है और जान का ब्लैंकेट उसके चेहरे से हटाते हुए कहता है, जान, मुझे कपड़े चाहिए। तो जान कहता है, पर मेरे कपड़े आपको पता नहीं, पर उस ड्रॉर में है, अगर आपको फिक्स आ जाए तो आप पहन लो। ईबो जाता है और जान के ड्रॉर से कुछ कपड़े निकालने लगता है।